स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल CameraTuesday में। आज हम लोग बात करेंगे Blackmagic Cinema Camera 6K Full Frame के बारे में। इनको नाम लिखना नहीं आता है, तो इसका नाम क्या है? कुछ नहीं, 6K, और 6K पे इन्होंने तीन camera रिलीज कर दिया है, तो इसको डिफरेंशिएट करने के लिए 6K Full Frame कह रहे हैं, और इसका नाम एक्चुअली कुछ है नहीं, 6K Full Frame. तो यहाँ पे समझिए Blackmagic फाइनली इस लेवल पे चला गया, Full Frame के लेवल पे चला गया। और यहाँ पे इनका सेलिंग पॉइंट क्या है कि ये क्या ऑफर करे, क्योंकि बाकी सारी कंपनी है, तीन कंपनी खासतौर पे नाइकॉन, कैनन और सोनी है, तो ये क्या दे रहे हैं? ये दे रहे हैं लो कॉस्ट सिनेमा camera. और लो कॉस्ट का क्या मतलब है? इसका इंडिया में दाम होना चाहिए दो लाख पचास हज़ार के आसपास में, और यूएस में आप बात करते हो तो two thousand six hundred dollar के आसपास एटलीस्ट बॉडी अलोन मिल जाना चाहिए आपको। तो जब आप बोलते हो सिनेमा camera, तो उसमें मतलब क्या होता है? मतलब एक्चुअली कोई सिनेमा camera बना रहा है, ना कि ये कि फोटो camera जो वीडियो भी कर सकता है, तो अंतर क्या होता है उसमें? होता है जनरली जो सेंसर लिया जाता है वो वीडियो स्पेसिफिक रहता है। तो कई बार जैसे अगर आप वीडियो सेंसर लेंगे वो बहुत कम रेजोल्यूशन का होता है, चाहे आप आर ई लें, रेड लें, ये सब में बहुत मेगापिक्सल नहीं रहता है। तो क्योंकि आप देखिएगा अगर फोर के का देखते हैं तो वो ट्रांसलेट होता है अराउंड एट मेगापिक्सल पे। एट के भी लेते हैं तो वो सिर्फ थर्टी थ्री होता है, जबकि देख लीजिए आजकल कितने सारे camera जो थर्टी थ्री मेगापिक्सल से ऊपर रहते हैं। तो यहाँ पे सेंसर लो रखा जाता है ताकि वो एक काम करे और एक काम बढ़िया से करे। दूसरा, आ, ये तो हो जाएगा सेंसर वाले साइड में। दूसरा ये हो जाता है कि जो फाइल निकल रहा है उसमें कंप्रेशन कम से कम रहे, यानी कि वो रॉ फाइल दे सके, यानी कि उसका आप निखार सके। जैसे कि हम लोग स्टिल्स के साथ करते हैं रॉ फाइल खींचने के बाद, वीडियो में भी ये पॉसिबल है, लेकिन वो सिर्फ सिनेमा camera में होता है, क्योंकि पहली बात फाइल साइज बहुत बड़ा हो जाता है, दूसरी बात कंपनी ये फीचर कम दाम के camera में नहीं देती है। तो वही समझिए। और इस camera में हर चीज़ जो बनाया गया है, चाहे इसका आप आ, मतलब ये ऑडियो इनपुट देखें, H D M I output देखें, हेडफोन इनपुट देखें, माइक आउटपुट देखें, जितना भी चीज़ आप देखेंगे तो इसमें सीधा-सीधा ये वीडियो के लिए बनाया गया है। मतलब इसमें ऐसा नहीं है कि अच्छा ऑडियो बाद में सोच, नहीं, इसमें बहुत अच्छा प्री एम्प्स डाला गया है और बड़े-बड़े कनेक्टर्स, यानी अगर आप ऑडियो इंटर माइक यूज़ कर रहे हैं बड़ा वाला, वो भी यूज़ हो सकता है। तो इसका जो मतलब डिज़ाइन फिलोसफी, यानी इसके इंटरफेस का वो फिलोसफी है कि हम वीडियो के लिए ही हैं, हम वीडियो ढंग से करेंगे, बाकी कोई काम नहीं करेंगे। तो यही है six K full frame Blackmagic का नया उतारा हुआ। तो अब बात करते हैं इसका Specs कैसा है। इसका अप्रॉक्सीमेट रेजोल्यूशन है 24 मेगापिक्सल, ये क्लेम भी नहीं कर, कहीं नहीं लिखा है इनका, मुझे मैनुअल में तो नहीं मिला आ, कि कितना मेगापिक्सल का Full Frame सेंसर, लेकिन रफली अगर ये सिक्स के कहते हैं तो वो ट्रांसलेट होता है 24 मेगापिक्सल में। और एल माउंट अडाप्टर दे रहे हैं, ये थोड़ा ऑड है क्योंकि इससे पहले वाले में ये ई एफ माउंट दे रहे थे, यहाँ एल माउंट दे रहे हैं। एल माउंट क्या है? कुछ कंपनी लोग साथ में आ गए, उन्होंने शादी करके एक कंपनी का नाम बनाया जिसे हम लोग कहते हैं एल माउंट अलायंस। उसमें आपका लाइका आता है, उसमें आपका ये पैनासोनिक आता है, उसमें आपका सिग्मा आता है, उसमें आपका ऐसे करके मतलब कुछ कुछ कंपनी साइड में करते रहती है। तो एल माउंट में ये भी घुस गए हैं, एल माउंट अलायंस में इनका है, तो यानी कि वो सारे इकोसिस्टम है, जैसे पैनासोनिक का लेंस हो, लाइका का लेंस हो, सिग्मा का लेंस हो, वो सब एक तीसरे, मतलब ये तीनों एक दूसरे के साथ काम कर सकते हैं। Blackmagic भी वही कर सकता है। और रहा बात, ऐसा नहीं कि आप उसमें फंस गए हैं, आप इसमें अडाप्टर लगा सकते हैं, यानी कि अगर एल माउंट से आप ई एफ माउंट में कूदना चाहते हैं, यानी कि कैनन का जो डी एस एल आर लेंस है उसमें कूद सकते हैं। इससे किसी और में कूदना चाहते हैं, कूद सकते हैं। बहुत आपके पास ऑप्शन है, हर ऑप्शन नहीं है लेकिन बहुत ऑप्शन रहेगा। और यहाँ इस बार कार्ड को अपग्रेड कर दिए हैं, ये C fast express type B, यानी कि जो नॉर्मल सी फास्ट एक्सप्रेस है वो आपको दे रहे हैं। पिछले वाले में सी फास्ट कार्ड था, सी फास्ट फ्लॉप फॉर्मेट था, वो आया लेकिन चला नहीं, पिट गया। आ, ये आ गया ढंग का, ये हर camera कंपनी में हो रहा है सिवाय सोनी के सस्ते camera को छोड़ के। सोनी पता नहीं क्या फूक लिया कि वो सी फास्ट टाइप ए इस्तेमाल करता है। टाइप बी में दो पी सी आई लेन होते हैं और टाइप बी में चार होते हैं। तो टाइप ए में जो इस्तेमाल, मतलब टाइप ए में आप मान लीजिए सिंगल पीसीआई लेन है, टाइप बी में दो है, और टाइप सी भी आता है जो बड़ा सा कार्ड है। अभी तक मैंने कोई उसका फिजिकल प्रोटोटाइप नहीं देखा है, वो सिनेमा camera के लिए बनाया गया था, लेकिन जनरली टाइप बी भी बहुत फास्ट होता है और वो अब हर कंपनी यूज़ कर रही है। कैनन भी यूज़ कर रही है, नाइकॉन भी यूज़ कर रही है, पैनासोनिक भी यूज़ कर रही है, फूजी भी यूज़ कर रही है। तो इसीलिए उसका बहुत सेल्स होने लगा, तो अब दाम घटने लगा और वो बहुत फास्ट होता है, मतलब गीगा बाइट पर सेकंड पे रीड राइट अफोर्ड कर सकता है, तो बहुत फास्ट होता है। दूसरी बात, वो भी अभी भी लोग ज़्यादा खरीद नहीं सकते, तो आम लोग आम ज़रूरतों में क्या करें, क्योंकि आप camera सस्ता खरीद रहे हैं, आपको बोले camera में चालीस हज़ार का कार्ड डालने, थोड़ा दिक्कत होगा सर, दो लाख का camera में आप चालीस हज़ार का कार्ड नहीं डाल पाओगे। तो यहाँ पे U S B C S S D लगा सकते हैं, यानी कि आप एस एस डी के माध्यम से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये मैं बहुत दुखी हूँ कि ये फंक्शन डिफ़ॉल्ट नहीं है सारे कंपनी में, ये सिर्फ पैनासोनिक देता है और Blackmagic देता है, मतलब बाकी सब में रुला देगा, लेकिन नहीं सर हम आपको यू एस बी में रिकॉर्ड करने दे देंगे, आप पैसा बचा लोगे तो ऐसे कैसे काम चलेगा, मतलब आप ज़िंदगी में कुछ कर लोगे ऐसे कैसे काम चलेगा। इसमें ऑप्टिकल लो पास फिल्टर दिया गया है। आ, क्या उसका ज़रूरत है? 99% केसेस में नहीं, लेकिन अगर आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हैं तो ये एक फचांग बन जाता है, क्योंकि खासतौर पर अगर पतला लाइन वाला कोई कपड़ा उपड़ा रहता है तो उसमें मोरे इफेक्ट आने लगता है। लो पास फिल्टर जो है उस समस्या को सॉल्व करता है, लेकिन एनडी फिल्टर नहीं है, यानी कि इसका सिक्स के प्रो में एनडी फिल्टर था, इसमें नहीं है। और सिक्स के ओपन गेट अगर आप करते हैं, ओपन गेट का मतलब है कि पूरा सेंसर को रीड करो, वो आपको थ्री बाई टू का रेशियो मिलता है और आपको थर्टी सिक्स एफ पी एस तक दे सकता है रॉ फाइल के साथ। आ, क्या एफ पी एस आप बढ़ा सकते हैं? हाँ, घटाते जाइए बढ़ते जाएगा। आ, मतलब सिक्स के ओपन गेट में आपको नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप घटाते जाते हैं तो काफ़ी ऊपर तक जा सकते हैं। फुल एच डी तक घटा देते हैं, वन ट्वेंटी एफ पी एस जाएगा। तो बोले ये आज के हिसाब से तो कम लग रहा है। हाँ कम है, एक्चुअली कम है। और मतलब Blackmagic का ही अगर सिक्स के प्रो से कंपेयर करेंगे तो ये कम है, लेकिन at least full size H D M I है, यू एस बी है जिसमें आप यूज़ कर सकते हैं, एक्स एल आर इनपुट है जो प्रोफेशनल लोग हैं उनके लिए ज़रूरी है, ऑडियो जैक, ये मतलब ट्वेल्व वोल्ट डी सी जैक है ताकि आप पावर डाल सकें। ऑडियो में भी आप टाइम कोड डाल सकते हैं बिना दिक्कत के।
और इसमें ये फंक्शन है कि अगर वो टाइम कोड डिटेक्ट करता है तो उसे मेटा डेटा में डाल देगा, यानी कि जो आपका फाइल इससे निकलेगा वो इसमें अडोबी में काम कर सकेगा। बाकी सारे में आपको जैसे निकालेंगे या तो प्रीमियर ये डाविंची रिजॉल्व में उसे कन्वर्ट करना पड़ेगा या उसके लिए कोई एडिटिंग सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट करना। यहाँ कन्वर्ट का जरूरत नहीं, ये मेटा डेटा में लीनियर टाइम कोड को इंजेक्ट कर देता है, तो मेटा डेटा बन जाता है। वो अच्छा है, मतलब प्रोफेशनल यूज़ है। लेकिन ये क्लेम ही कर रहे हैं सिनेमा camera तो प्रोफेशनल एक्सपेक्ट है। मैं थोड़ा और था कि इसमें जेन लॉक नहीं है, लेकिन ठीक है, दो लाख पचास हज़ार में क्या देंगे। तब बात करते हैं, ये camera बहुत ऑड लग रहा है मुझे, बहुत ज़्यादा ऑड, क्योंकि इसी दाम का आपका निकाला गया है Blackmagic design pocket cinema camera six K pro. किसने नाम लिखा है वो भी आप देख सकते हो, उसका दाम है दो हज़ार पाँच सौ डॉलर। और ये जो अभी नया निकल गया है Blackmagic design cinema camera six K full frame, full frame डाला नहीं है, और सिक्स के का दो है बाय द वे, तो उसका भी दाम आप देख सकते हैं दो हज़ार पाँच सौ डॉलर के ही आसपास आता है। तो दोनों का दाम बहुत ज़्यादा है। तो रहा बात की इसको अगर आप लेते हैं तो क्या नुकसान होगा, यानी कि सिक्स के प्रो अगर आप लेते हैं तो क्या नुकसान होगा। नुकसान होगा आपका क्रॉप सेंसर आएगा, Full Frame नहीं आएगा, वही इसका सेलिंग पॉइंट है Full Frame, इसमें आपको Full Frame नहीं मिलेगा। लेकिन उसके बदले कुछ मिलेगा, हाँ, उसमें प्रो रेस मिल जाएगा। Pro res file format almost universal है, सिनेमा में इंडस्ट्रियल ग्रेड पे यूज़ होता है, हर कोई यूज़ करता है। तो वो फॉर्मेट जो है हर आ, मतलब N L E non linear editor में चलता है सीधे सीधे बिना दिमाग लगाए, तो वो बहुत बड़ी बात है। ब्लैक मैजिक लेते हैं तो वो सिर्फ डिविंची में ठीक से चलता है, बाकी सब में कन्वर्ट करना पड़ता है, हाई तोबा करना पड़ता है। तो ये एक बहुत बड़ा लोगों का वहीं पर उसको छोड़ देंगे, सर हमको चाहिए ही नहीं। आपका फ़ायदा ही क्या है सिनेमा camera होने का अगर सिनेमा स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं यूज़ करता तो। और फिर ई एफ माउंट यूज़ कर रहा है, जनरली एल माउंट में उतने लेंस नहीं है, हैं ऐसा बात नहीं है कि नहीं लॉन्च हुआ है, लेकिन लाइका का लेंस का दाम देख के आपको हार्ट अटैक आ जाएगा। पैनासोनिक का लेंस उतना बिकता नहीं है तो उसकी क्वालिटी भी उतनी पॉलिश नहीं हुई, ख़राब नहीं है, लेकिन एक होता है कि होता है उसको कंपेयर करेंगे कैनन जो तीन चार बार बना के पॉलिश कर चुका है, सोनी जो तीन चार बार बना के पॉलिश कर चुका है, अंतर आपको दिख जाएगा। तो लोग जनरली घूम फिर के ई एफ में ही आते हैं, तो ये ई एफ डायरेक्ट दे रहा है, हेडेक नहीं लेना है, तो ई एफ माउंट दे रहा है, आपको प्रोरेस दे रहा है जो कि आपका मतलब एक्चुअल सॉफ्टवेयर पाइपलाइन बहुत आसान कर देगा। दूसरी बात उसमें इंटरनल एनडी है, यानी कि फिजिकल शटर है कि एक खाली स्लॉट है उसके बाद नीचे डालेगा, और ऐसे आई थिंक दो लेयर हैं कि खट खट करके आप एनडी डाल सकते हैं। वो बहुत बड़ी बात है, सिनेमा में एनडी का बहुत ज़रूरत पड़ता है। अगर एनडी आपके camera में है तो यानी आप उसे कभी भूलोगे नहीं, गलती से उप्स मैं लाना भूल गया, लेंस के आगे लगाना भूल गया, वो सब दिक्कत नहीं होगा। तो है, ऐसा बात नहीं है कि सिक्स के प्रो यूजलेस है, उसमें सिर्फ सेंसर छोटा है, अगर आप उसके साथ डील कर सकते हैं तो सब चीज़ अति बम बम है। तो बात आ रहा है कि Full Frame में कूदने में आपको क्या मिल रहा है, क्योंकि वो तीनों चीज़ चला गया, ई एफ माउंट की जगह एल माउंट आ गया, यानी आपको अडाप्टर खरीदना पड़ेगा। फिर इंटरनल एनडी हट गया है, वो मतलब अब हर लेंस के लिए आपको, क्योंकि इसमें समझिए अगर इंटरनल रहता है आप कोई भी लेंस खरीदिए आपके पास एनडी फिल्टर है, अगर एक्सटर्नल होता है तो हर लेंस के लिए खरीदना पड़ेगा या मैट बॉक्स लगा के करना पड़ेगा, वो एक एक्स्ट्रा हेडेक आ जाता है। तो और रहा बात कि आप कम दाम वाले को बात कर रहे हो, वो जनरली मैट बॉक्स बहुत महंगे आते हैं क्योंकि वो कस्टम इक्विपमेंट है और वो उतना मतलब नीश मार्केट के लिए, तो उसका दाम उसके हिसाब से रखा हुआ है, तो वो बहुत अड़ लगा। प्रो रेज हटाना वो जनरली ये देख लीजिए, पुराने वाले में आप देखेंगे यहाँ ब्लैक मैजिक रॉ है, प्रो रेस है, नए वाले में ब्लैक मैजिक रॉ यहाँ खाली जगह है, ये जेन्युइनली फ्रस्ट्रेटिंग बात है काफ़ी लोगों के लिए, भैया प्रोरेस तो दो, तो वही है। तो टोटल क्या लग रहा है एसेंस? एसेंस ये है कि इन्होंने दाम पहले फिक्स कर लिया, अब camera बाद में बनाया। कि दाम इनका था कि हमको ये दाम पे लॉन्च करना, हमको ये दोनों का दाम सेम रखना, हम उसी के लिए करेंगे। तो जेन्युइनली ये बहुत ऑड है, क्योंकि इनका यूजेबिलिटी, camera कितना शाइन कर सकता है वो बहुत कम है। कि सबसे पहली बात एफ पी एस जो दे रहे हैं, मतलब आपका फ्रेम पर सेकंड जो दे रहे हैं वो आज के हिसाब से कम है। आज क्या मतलब आपके ही पुराने वाले से कम है, मतलब बाकी चीज़ छोड़ दो, आपके ही सिक्स के प्रो से कम है, तो आप तो वहीं हेडेक डाल दिए हो। और बाकी सब में जहाँ पे four K one twenty F P S पे मेहनत हो रहा है, आप फुल एच डी वन ट्वेंटी पे चल रहे हो सर, ऐसे कैसे काम चलेगा? तो वो एक जेन्युइन हेडेक है सबके लिए कि एफ पी एस आज के टाइम में कम है। दूसरी बात, ये क्लेम कर रहे हैं thirteen stop of dynamic range. आजकल हर कोई क्लेम करता है सिक्सटीन, नापने पे आता है ट्वेल्व। अगर आपका क्लेम है थर्टीन तो नापने के बाद इलेवन ही आएगा। तो वो एक थोड़ा सा आज के हिसाब से, मतलब मैं क्लियर कर रहा हूँ, आज आप कह रहे हो ये camera रिलीज़ किया है तो फील नहीं आ रहा है, तो वही एकदम ऑड लग रहा है। और दूसरी बात, रोलिंग शटर भी है, आ, मतलब स्मॉल वाला अगर आप लेते हैं तो obviously sensor read out fast है, रोलिंग शटर कम है। Full Frame आप कर रहे हैं, सिनेमा camera करके कर रहे हैं, आ, मानते हैं आप ग्लोबल शटर नहीं दे रहे हो, लेकिन फास्ट रीड आउट करना पॉसिबल है। जैसे कि आरी, एलेक्सा, ये सब क्यों सक्सेसफुल है, क्योंकि वो लोग बहुत फास्ट रीड आउट करते हैं। मतलब आपका जो रोलिंग शटर इफेक्ट है वो ऑलमोस्ट जीरो कर देते हैं। बेस्ट तो आपका ग्लोबल में आएगा, लेकिन ग्लोबल अगर आप नहीं जाना चाहते, क्योंकि ग्लोबल बनाने में थोड़ा सा लॉस ऑफ क्वालिटी होती है, अ, अगर आप वो नहीं करना चाहते तो फास्ट रीड आउट दिया जा सकता है। रीड आउट भी आपका फास्ट नहीं है। तो मतलब वही लग रहा है कि सिर्फ इन्होंने एक बजट ले लिया कि सर ये बॉडी है, इसे मुझे Full Frame टालना है, क्या क्या चीज़ हटा के आप बैलेंस कर सकते हो, दाम को कर दिया गया वही। और दूसरी बात कि ठीक है आपने ब्लैक मैजिक रॉ दे दिया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, रॉ फॉर्मेट अच्छी बात है। प्रो रेस बात सही है, उसके लिए आपको एप्पल से शादी करनी पड़ती है, एप्पल से बात करना पड़ता है, एप्पल बहुत अच्छे से ले लेता है, तो समझ जाते हैं कि आप उसको नहीं दे रहे, लेकिन उसके लिए कुछ तो दे देते हैं। मतलब इसका सिर्फ प्रॉक्सी फाइल बनता है, या तो ब्लैक मैजिक रॉ फाइल लीजिए या प्रॉक्सी फाइल लीजिए। मतलब भैया आप ढंग से और फाइल में फॉर्मेट भी दे सकते हो, सबको रॉ की ज़रूरत नहीं होती। और ये जिस दाम पे लॉन्च कर रहे हैं उस दाम पे काफ़ी एवरेज लोग भी यूज़ कर सकते हैं, तो आप उनका ऑप्शन को बैंड बजा दिए। अगर ऐसा रहता कि भैया नॉर्मल एम पी फोर दे रहे हैं, रॉ नहीं है, एम पी फोर, बोले फ़ायदा क्या? अरे camera तो camera ही होता है ना सर, मैं चॉइस करूंगा ना मुझे रॉ चाहिए कि नहीं चाहिए। जैसे मान लीजिए मैं प्रोजेक्ट के लिए कर रहा हूँ, रॉ में शूट करूंगा जहाँ पोस्ट प्रोसेसिंग है, जहाँ पोस्ट प्रोसेसिंग नहीं करना है, मैं नहीं हेडेक लेना चाहता हूँ, नहीं सर ऑप्शन ही नहीं है। ये थोड़ा सा ऑर्डर है। जैसे कि बात सही है कि कोडेक्स खरीदने के लिए पैसा देना पड़ता है, जैसे एच टू सिक्स फोर का इनके पास कोडेक्स है तो उसका उन्होंने पैसा दिया, तो एच टू सिक्स फाइव का भी पैसा नहीं दिया, चलो ठीक है नहीं दिया वो एच टू सिक्स फाइव नहीं, ए वी वन तो दे देते, ए वी वन भी नहीं दिए। तो वही है कि आपका ब्लैक मैजिक रॉ में मेन फाइल निकलेगा और प्रॉक्सी फाइल निकलेगा एच टू सिक्स फोर में, यानी कि जो आप किसी को भी दे सकते हैं, चला सकते हैं बिना एडिटिंग के, आ, मतलब बिना फचांग के। तो ये जनरली ऑड है कि मतलब लिटरली लगता है ये बॉडी उठाया गया, बोला भैया इसमें Full Frame ठूसो और इसका दाम नहीं बढ़ना चाहिए, तो वो जेन्युइनली मतलब ऑड है। और इसमें रिडंडेंट रिकॉर्डिंग भी नहीं है। आप कहने को कर सकते हो कि भैया आपका कार्ड में जाए और यूएसबी में जाए, ये दो ऑप्शंस हैं आपके पास, लेकिन दोनों एक साथ नहीं चलेगा। तो बहुत सारी चीज़ ऑड है। दूसरी बात cinema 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 जेनलॉक के बिना आप बोल रहे हो, ऑड है, तो बहुत ऑड है मतलब। लेकिन ये थैंकफुली अच्छा है, इनको पास बैटरी बनाने का बुद्धि है, जो कि सिर्फ फूजी फिल्म में मैं देखता हूँ। ना तो कैनन को बुद्धि है, ना सोनी को बुद्धि है, ना इसको नाइकॉन को बुद्धि है। वो सब कहे कि सर यहाँ बैटरी ना निकाल दो और वहाँ पे हम ना ठूंस दो कुछ ज़बरदस्ती का, उसके उसका ढक्कन निकालो, ढक्कन फोल्ड करो। इट्स लाइक सर उसमें बैटरी रहने दो, कॉन्टैक्ट्स डालो, काम खत्म। अब बोले कॉन्टैक्ट में दिक्कत होगा, नहीं होगा सर, आपके मोबाइल फ़ोन में ये है यूएसबी सी पोर्ट है, उससे बहुत कॉन्टैक्ट होता है और वो वाटर प्रूफ हो जाता है। आपका डीएसएलआर उतना वाटर प्रूफ नहीं है जो उसका टेंशन ले रहे हो। तो ये मतलब एक्चुअली स्मार्ट यूज़ है कि आप लगाओ आराम से, आपको बैटरी तीन बैटरी चलेगा, वो है। रिडंडेंट रिकॉर्डिंग नहीं देना, प्रोरेज नहीं देना, इनबिल्ट एनडी फिल्टर नहीं देना, और रोलिंग शटर भी बहुत भयानक नहीं देना, एफ एस भी कम है, डायनेमिक रेंज भी आज के हिसाब से कम है। आ, आप ए वी वन नहीं दिए, क्योंकि मैं समझ सकता हूँ एच टू सिक्स फाइव का अगर आप कोडेक्स खरीदना चाहते हैं तो लाइसेंसिंग बहुत फंचाएंगे, ये बात एकदम सच है। इसीलिए ए वी वन बनाया गया है, इसीलिए सब कंपनी अब ए वी वन में कूद रही है, आप उसमें भी नहीं कूदे। और आ, मतलब आप सबके पास हेडेक है कि अगर आपका डाविंची स्वीट्स में आप काम कर रहे हो तो ठीक है, आप आ, इस पर काम हो जाए, लेकिन बहुत लोग अडोबी में काम करते हैं, मेजॉरिटी अडोबी में काम करते हैं, तो कैसे चलेगा? तो वही बहुत ऑड है, मतलब दाम इन्होंने फिक्स कर लिया, अब ठूंस दिया सब चीज़ उसमें, भले उसकी यूजेबिलिटी ख़राब हो जाए। तो रहा बात ये camera है किसके लिए, तो यहाँ पे समझिए कि आपको पूरी तरह से मैनुअल जाने के जिगर होना चाहिए, यानी कि आई बस नहीं है, इन बॉडी मतलब जो लेंस का इन बॉडी स्टेबलाइजेशन होता है लेंस में स्टेबलाइजेशन है जिसे वाइब्रेशन रिडक्शन कहते हैं, वो उतना अच्छा नहीं काम करेगा जितना वो डिफॉल्ट के। जैसे आप कैनन का लेंस लगाते हो उसमें है इमेज स्टेबलाइजेशन लेंस में, वो उतना अच्छा से काम नहीं करेगा, कम्युनिकेशन उतनी अच्छे से नहीं होगा, वो कैनन के बॉडी से ही अच्छा से काम करेगा। तो पहला आपका वो कमजोर हो गया, दूसरी आई बस है नहीं, तो चांसेस है आपको एक्सटर्नल गिम्बल लेना ही पड़ेगा अगर आप हैंड हेल्ड शूटिंग करना चाहते हैं। दूसरी बात ऑटो फोकस नहीं है, कहने को कॉन्ट्रास्ट है, कहने को ये है वो है, लेकिन ना ही मान के चलिए, तो ये आम लोगों की आम ज़रूरतों को नहीं कर सकता। दूसरी बात इसमें पोस्ट प्रोसेसिंग का बहुत भारी रिक्वायरमेंट है कि बोल रहे फॉर्मेट है ही नहीं, मतलब एक होता है ना कि ठीक है सर रॉ फाइल है और एक होता है नॉर्मल फाइल है, नहीं सर हम नॉर्मल फाइल देंगे ही नहीं, आपको रॉ ही देंगे। इट्स लाइक ज़रूरी नहीं है यार, मतलब ऑप्शन दे सकते थे चॉइस का, वो नहीं है। और कम दाम का कोई मतलब नहीं अगर आपको सूट नहीं करता, ये मैं एकदम क्लियर कर देना चाहता हूँ। अगर आपको सूट नहीं कर रहा है तो पैसा कम लगे या ज़्यादा लगे वो बर्बाद ही होगा, सिर्फ पेपर वेट में बदल जाएगा, तो वो समझना बहुत ज़रूरी है। तो रहा बात की क्या शादी उदी वाले लोगों को लेना चाहिए? नहीं। डॉक्यूमेंट्री वाले लोगों को लेना चाहिए? कतई नहीं, क्योंकि डॉक्यूमेंट्री वाले में आप गलती से ऊप्स करेंगे तो दोबारा आपको मौका नहीं मिलने वाला। तो जनरली वहाँ पे लोग रिडंडेंट को बहुत सीरियसली लेते हैं।
तो ये किसके लिए? ये है बहुत अच्छा टूल जो एस्पायरिंग सिनेमाटोग्राफर, यानी आप सिनेमाटोग्राफी में जाना चाहते हैं, मैं वेडिंग वीडियो ये सब नहीं, सिनेमाटोग्राफी में जाना चाहते हैं, जैसे आप एड शूट करना चाहते हैं, मतलब खूब डायनेमिक रेंज के साथ एक्सपेरिमेंट करना, मतलब सीख रहे हैं सिनेमाटोग्राफी और वहाँ पे आप सीरियसली कुछ करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये टूल अच्छा साबित होगा। बाकी चीज़ों के लिए उतना नहीं साबित होगा, क्योंकि आपको इसके हिसाब से हेडेक झेलना पड़ेगा, आपको गिम्बल का जुगाड़ करना पड़ेगा, लेंस को मैनुअली फोकस करना पड़ेगा, आपको रॉ फाइल को पोस्ट प्रोसेस करना पड़ेगा, फचांग ज़्यादा है। लेकिन हाँ, ऐसे ही सिनेमा में चलता है। तो अगर आप उस इकोसिस्टम के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो ये एक अच्छा औजार है जो आपको काफ़ी प्रैक्टिस दे देगा काफ़ी कम दाम में। बाकी लोग इससे दूर रहें। तो ये था मेरा presentation Blackmagic design cinema camera 6K full frame के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।